तो आज हम रिव्यू कर रहे हैं और पूरी जानकारी दे रहे हैं ओजोमेट जी वन टैबलेट के बारे में, जिसे हम glimepiride and metformin hydrochloride extended release tablet के नाम से भी जानते हैं। तो आज आपको इस टैबलेट के बारे में पूरी जानकारी मिलने वाली है। तो आज हम जानेंगे कि यह टैबलेट कौन सी बीमारी में इस्तेमाल की जाती है, इस टैबलेट को खाने के बाद कौन कौन से साइड इफेक्ट हो सकते हैं और इसके कौन कौन से फ़ायदे होते हैं और इस टैबलेट के डोज कैसे लेने होते हैं। तो इस टैबलेट में कितना है दम, क्या है कम, सब बताएंगे हम। आइए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले इस टैबलेट के बारे में मैं आपको बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी दे देता हूं कि इस टैबलेट को कभी भी डॉक्टर की सलाह के बिना इस्तेमाल ना करें और बच्चों की पहुंच से इस टैबलेट को दूर रखें और बच्चों को सेवन करने के लिए भी यह टैबलेट नहीं होती है। अब बात कर लेते हैं इस टैबलेट में यूज़ होने वाले साल्ट कंटेंट्स के बारे में। तो इस टैबलेट के अंदर glimepiride I P one M G होता है और metformin hydrochloride five hundred M G होता है। मुख्य रूप से इस टैबलेट का इस्तेमाल शुगर लेवल को कंट्रोल करने के लिए किया जाता है। जिन लोगों को शुगर लेवल से जुड़ी समस्या होती है, डॉक्टर उन लोगों को यह टैबलेट सेवन करने के लिए देते हैं। तो शुगर लेवल की समस्या वाले रोगियों के लिए यह टैबलेट बहुत ही लाभदायक है और इस टैबलेट का रिजल्ट बहुत ही एक्सटेंडेड है, बहुत ही ज़बरदस्त है। तो शुगर रोगियों के लिए, जिन लोगों का शुगर लेवल ऊपर नीचे रहता है, अनकंट्रोल रहता है, तो उन लोगों के लिए यह टैबलेट बहुत ही अच्छी है। अब बात कर लेते हैं इस टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट के बारे में कि इसको खाने के बाद आपको कौन-कौन से साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, परेशानी हो सकती है। तो इसको खाने के बाद अगर हार्ट बर्न की शिकायत होती है, जैसे कि सीने में जलन हो जाती है या आपको दस्त हो जाते हैं या उल्टियाँ होने लगती हैं या स्किन में रैशेज हो जाते हैं या सर में बहुत ज़्यादा दर्द होने लगता है या आर्टिकोरिया की कोई समस्या देखने को मिलती है, तो ऐसी कोई भी प्रॉब्लम होती है तो इस टैबलेट को खाना तुरंत बंद कर दें और अपने डॉक्टर से सलाह लें। अब बात कर लेते हैं इस टैबलेट के डोजेस के बारे में कि इस टैबलेट का डोज कैसे लेना होता है। तो इस टैबलेट का डोज सुबह सुबह खाना खाने से पहले दिन में एक टैबलेट लेनी होती है, या आपके डॉक्टर जिन्होंने आपको ये दवाई दी है, टैबलेट दी है, वो आपको जैसे बताते हैं वैसे ही इस टैबलेट के डोज लेने होते हैं। आपके आसपास या आपकी जानकारी में जो लोग ऐसे हों जिनका शुगर लेवल अनकंट्रोल रहता हो, तो उन लोगों को भी ये वीडियो शेयर कर दें ताकि उन लोगों को भी इस टैबलेट के बारे में पूरी और सही जानकारी मिल सके। मैं अपने चैनल पर स्वास्थ्य से जुड़ी अच्छी अच्छी महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आता रहता हूँ, जानकारी देता रहता हूँ। आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। मिलते हैं अगले नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। Thank you so much.